शराब दुकान खुलने के बाद राजनितिक सरगर्मिया तेज हो गई है विपक्ष को अब बैठे बिठाए राजसरकार को घेरने का मौका मिल गया है पूरो मुख्यमंतरी डॉक्टर रवनसी ने मुख्यमंतरी भुपेश बगेल पर शराब कारोबार को प्रारम करने की अनुमती देकर एक तपस्या को भंग करने जैसा कृत्त करार दिया है उन्होंने कहा कि 40 दिन से अधिक हो गए संपूर्ण भारत में लॉकडाउन लागू है ऐसे में 36 गर सरकार ने सिमित लाव के लिए शराब की सरकारी दुकानों को खोल कर पूरी मेहनत पर पानी फेर दिया है अपने विधान समझ शेतर पहुँचकर डॉक्टर रमनसी ने पतरकारों से चर्चा के दौरान कहा कि पूरा प्रदेश भूपे सरकार के राज में अराजकता के दौर से गुजर रहा है कुरुना संक्रमन से निपटने के बजाए शराब दुकानों के जरिये सरकार कमाई करने के मूड में है उन्होंने कहा कि सरकार यदि तीन माहा तक शराब दुकानों को बन रखे तो मात्र तीन सो करोड रुपे का ही नुकसान होगा जो कि कुल बजट के अनुसार 0.5 प्रतिशत है पूरो मुक्यमत्री डॉक्टर रमन से ने कहा कि कॉंग्रेस ने विधान सभाज चुनाओ के वक्त अपने चुनावी जनगोशना पत्र में 36 गड़ की जनता के साथ वादा किया था और ये वादा था सत्ता में आते ही 36 गड़ में कॉंग्रेस पहला काम करेगी वो है 36 गड़ में पूर्ण शराब बंदी उन्होंने याद दिराते हुए कहा कि गंगा जल हाथ में लेकर राष्टी नेता राहुल गांदी की उपस्तिती में सभी ने कसम ली थी और राहुल गांदी ने भी यह कहा था कि शराब बंदी जरूर होगी एक माह में क्रियानवित नहीं होगा तो मुख्यमंत्री बदल देंगे आज जनता पूछ रही है कि डेड़ साल से ज़्यादा समय हो गया है पूर्ण शराब बंदी का क्या हुआ लॉकडाउन के 40 दिन के बाद तीसरे चरण में 17 मई तक लॉकडाउन जारी है उसके बाद भी अपने वादे को तोड़ते भी फिर शराब दुकान को खोलने का काम कॉंग्रेस ने जिस तरह से किया है इससे शोशल डिस्टेंसिंग के नियम की धजिया उड़ रही है राहुल गांधी की उपस्तिती में उन्होंने कसम काई की सोगंद लिया था राहुल गांधी ने भी कहा था कि शराब बंदी ये पूर्ड शराब बंदी नहीं होगी एक महने के अन्दार इसको प्रियानमन नहीं होगा दौक्त जबतरी बदल देंगी आज जन्दा पूछ रही है कि तेड़स साल से ज़्यादा समय हो गए पूर्ड शराब बंदी क्या उड़ा लॉक्डाउन की चानिस दिन के बाद सत्रा तारीक तक लॉक्डाउन अभी है सत्रा मई तक उसके बाद भी अपने वादा को तोड़ते ये फिर्शे शराब दुपान खोने का काम कांग्रिस ने जिस्टर के सिक्टिया है मुझे लगता है कि आज सोशल डिस्टेंसिंग के नियम के घज्जे भी गड़ रहे है तो सरकार इन 144 या तो समाप्त कर देना चाहिए 144 लगाकर सोशल डिस्टेंसिंग के पाट पढ़ाकर जनता को 40 दिन तक आपने दुनिया से काट के रखा और जब आपकी पैसे का सवाल आया थोड़े से पैसे का सवाल आया आपके साइदे काईदा कानून को काट के रखके कि खुड़े हम लोग को उसकाइदे कानून को तोड़ने के रिया अनमती दी इसका विरूत भारती जनता पर्टी करती है और हवारा इसमें इसपस्त मत है कि सरकार को आने वाले समय में जब तक कोरोणा का संकट है यह शराब बंदी तो कर नहीं पाएंगे लगता है कि घुसना जनता के साथ किया गया वाता विस्वाज़ाती होगा कम से कम तीन मैंने जब तक कोरोणा का संकट है तब तक तो कम से कम शराब को ना बेचे प्रदेश कॉंग्रेस संचार विभा के अद्धक शैलेश नितिन त्रिवेदी ने डॉक्टर रमन से के आरोप का जवाब दिया है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने 2018 के विधानसवा चुनाव के घोशना पत्र में किसानों की कर्जमाफी का त्वरित निदान की बात कही थी जिसे निभाया गया त्रिवेदी ने कहा कि कॉंग्रेस कभी भी वादे से नहीं मुक्री है समय पर सभी वादे पूरे किये जाएंगे कॉंग्रेस को राज़में पांस साल के लिए तीन चौथाई बहुमत से जनादेश मिला है घोषणा पत्र का एक एक वादा पांस साल के भीतर सरकार जरूर पूरा करेगी जिसमें शराब बंदी भी समुचित ववस्ता बनाने के बाद ही की जाएगी उन्होंने कहा कि भाज़पा और भाज़पा की बी टीम द्वरा जुट बोलने के लिए गंगा माता के नाम का दुरूपयो किये जाने की कॉंग्रेस करी निंदा करती है 2018 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने अपने घोषणा पत्र में सत्ता में आने के दस दिन के भीतर किसानों की कर्ज माफी का वादा किया था यही वादा हमने गंगा जल की कसम उठा कर भी किया था सत्ता में आने के बाद दस दिन नहीं लगे एक दिन नहीं लगा तत्काल राजि मंत्री मंडल ने अपनी बैठक लेकर किसानों के कर्ज माफी का फैसला लिया शराब बंदी का वादा हमने किया है और पांस साल के भीतर हम अपने घोषना पत्र के हर वादे को पूरा करेंगे भारती जनता पार्टी और भाजपा की बी टीम के लोग हमने गंगा जल को लेकर जिस प्रकार से जूट फैलाने में लगे हैं इन्हें शर्मानी चाहिए हिंदू धर्म में भारत भूमी में गंगा माता को पवित्र माना जाता है और गंगा माता का नाम लेकर जूट बोलकर भाजपा और भाजपा की बी टीम धर्म का निरादर कर रहे हैं बहराल चार मई से प्रदेश में खुले शराब दुकान से राजनितिक सरगर्मिया तेज हो गई हैं अब मेताओं के जुबान पर केवल शराब पर आरूप प्रत्यारूप के सिवाए और कुछ दिखाई नहीं दे रहा है देश टीवी के लिए राजनित गाउं से प्रदीप मेश्राम की रिपोर्ट